Hello everyone, welcome to Replica World. आज हम पढ़ेंगे Theory of insight learning के बारे में, जो कि दी थी वोल्फगैंग कोहलर ने। हम लोग पढ़ रहे हैं Teaching and learning वाला पेपर, जिसमें कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी पढ़ रहे हैं, Theory of insight learning. तो चलिए शुरू करते हैं। तो insight learning की थ्योरी क्या थी इसके बारे में बात करेंगे, कैसे डेवलप हुई थी इसके बारे में बात करेंगे, और insight learning होता क्या है इसके बारे में भी बात करेंगे। तो insight learning is one of the first cognitive theories of learning developed by German psychologist Wolfgang Kohler in 1920। Wolfgang Kohler ने इस लर्निंग ऑफ थ्योरी को दिया था, जिसमें कि उन्होंने ये बताया था कि लर्निंग में कॉग्निशन का क्या रोल होता है, माइंड का क्या रोल होता है, ठीक है, इसके बारे में उन्होंने बताया था। तो थ्योरी कैसे डेवलप हुई थी इसके बारे में बात करते हैं। 1920 में German psychologist Wolfgang Kohler apes पे स्टडी कर रहे थे और उस स्टडी के दौरान उन्होंने कुछ सिंपल एक्सपेरिमेंट्स किए थे जिससे कि उन्होंने ये थ्योरी डेवलप करी थी, जिसको हम फर्स्ट कॉग्निटिव थ्योरी भी मानते हैं लर्निंग की, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि एक्सपेरिमेंट क्या था। तो चलते हैं एक्सपेरिमेंट की तरफ। तो एक्सपेरिमेंट में कोहलर ने क्या किया, एक फ्रूट का पीस हैंग कर दिया किसी चीज़ से। उसके बाद उन्होंने क्या किया, वहाँ पे कुछ स्टिक्स और कुछ बॉक्सेस रख दिए और उन्होंने फिर बस इंतज़ार किया। तो उन्होंने क्या देखा, जो चिम्प्स थे यानी चिंपैंजी थे वो आए वहाँ पे, उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो एक फ्रूट का पीस है, तो उन्होंने उसको खाने की कोशिश की। फिर वो बहुत ज़्यादा कूदे, ठीक है, जंप किया उन्होंने, बहुत कोशिश की, तो उन्होंने देखा कि वो नहीं पहुँच पाएंगे वहाँ तक। तो फिर चिंपैंजी रुक गए और वो आराम से बैठ गए। और उसके बाद उस चिंपैंजी ने सोचना शुरू किया कि मैं क्या करूँ जिससे कि मैं इस फ्रूट तक पहुँच जाऊँ, ठीक है। उसके बाद उसने थोड़ी देर सोचा और फिर उसने उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया। प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया, कुछ चिंपैंजी ने क्या देखा आसपास कि अच्छा ये कुछ डंडियाँ पड़ी हुई हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन छोटी बड़ी स्टिक्स को असेंबल किया, एक दूसरे से जोड़ा और जोड़कर एक बड़ी स्टिक बना दी। और उस बड़ी स्टिक से फिर उन्होंने क्या किया, उस फ्रूट को नीचे लाने की कोशिश की, उसको नीचे करने की कोशिश की और वो इस चीज़ में कामयाब हुए और उन्होंने उस फ्रूट को खा लिया। कुछ चिंपैंजी ऐसे थे जिन्होंने कि बॉक्स की हेल्प ली और उन्होंने उन बॉक्सेस को एक साथ लेके आए, एक के ऊपर एक रखा और उसके ऊपर चढ़कर वो फ्रूट तक पहुंच गए, ठीक है। तो इन दोनों ही केसेस में जहाँ पे एक में स्टिक का यूज़ किया गया, दूसरे में बॉक्सेस का यूज़ किया गया, तो इन दोनों ही केसेस में पहले दिमाग में वो चीज़ सोची गई कि कैसे इसको सॉल्व किया जा सकता है और उसके बाद इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया।
तो इस एक्सपेरिमेंट से एक कंक्लूजन निकल के आया। वो कंक्लूजन ये निकल के आया कि इस टाइप की लर्निंग को lnsight learning बोला जाता है। ऐसा इसीलिए क्योंकि इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए चिंपैंजी पहले बैठता है और दिमाग में सोचता है कि इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। फिर आसपास के रिसोर्सेज को देखता है क्या क्या रिसोर्सेज हैं और उस रिसोर्सेज से कैसे कुछ ऐसा बन सकता है जिससे कि फ्रूट तक पहुंचा जा सके। मतलब सारी जो कैलकुलेशन प्रोसेसिंग है वो पहले दिमाग में हुई और उसके बाद फिर वो उसका रिजल्ट आया, ठीक है। और इसी चीज़ को बोला गया lnsight learning. तो इसी तरीके से कोहलर ने ये चीज़ प्रूव की कि लर्निंग में कॉग्निशन का रोल होता है, यानी लर्निंग में ब्रेन की कैपेबिलिटीज़ का रोल होता है। ब्रेन की कैपेबिलिटीज़ की वजह से ही हम कोई चीज़ सीख पाते हैं, ठीक है। इसको lnsight learning कहा गया। अब lnsight learning या ये जो इस टाइप की लर्निंग थी इसको लर्निंग क्यों कहा गया, इनसाइट क्यों नहीं कहा गया, लर्निंग भी इसके साथ क्यों जोड़ा गया? क्योंकि किसी भी चीज़ को सीखने का मतलब ये है कि फिर हम उसको लाइफ टाइम के लिए सीख गए, हम उसको किसी अगली सिचुएशन में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, है ना। तो उस चीज़ को हम लर्निंग कहेंगे। तो चिंपैंजी ने जो चीज़ यहाँ पे सीखी क्या वो उसको कहीं पे अप्लाई नहीं करेगा? अगर कोई सिमिलर सिचुएशन आएगी तो चिंपैंजी इस चीज़ को वहाँ भी अप्लाई करेगा। तो ये लर्निंग हुई, इसीलिए ये कुछ सीखना हुआ। इस तरीके की लर्निंग को बोला गया lnsight learning, ठीक है। अब lnsight learning को अगर हम डिफाइन करना चाहें तो insight learning is the abrupt realization of problem solution. Insight learning से हमें एकदम से एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलता है। lnsight learning ट्रायल और एरर का रिजल्ट नहीं है कि जैसे हमने कर कर के देखते रहे और फिर कोई एक चीज़ फिट हो गई, ऐसी चीज़ नहीं है, ट्रायल और एरर नहीं है ये, ठीक है। It is responding to an environment stimulus और the result of observing someone else attempting the problem. ना ही ये इन्वायरमेंटल स्टिमुलस की तरफ रिस्पॉन्ड है और ना ही ये किसी और को देख के कुछ सीखना है। तीनों में से ये कोई भी चीज़ नहीं है, बल्कि ये तो एक ऐसी चीज़ है जो कि हमें एक इनर एबिलिटी से सीखने को मिलती है, हमारे कॉग्निशन से सीखने को मिलती है। It is a completely cognitive experience that requires the ability to, to visualize the problem and, and the solution internally in the mind's eye, so to speak before initiating a behavioral response. इसका मतलब ये है, ये तो एक कैपेबिलिटी है जहाँ पे कि हम किसी प्रॉब्लम को अपने दिमाग में ही विजुअलाइज करते हैं, दिमाग में ही देखते हैं और दिमाग में ही उसका हल निकालते हैं। और इसी को हमने बोला था माइंड्स आई, यानी कि मन की आंखें, ठीक है। तो मन की आंखों से विजुअलाइज करते हैं प्रॉब्लम को और फिर उसको वहीं पे सॉल्व करते हैं। ये, ये चीज़ है lnsight learning, ठीक है। lnsight learning इसको बोला जाता है।
तो इस तरीके से ये थ्योरी डेवलप की थी कोहलर ने। उन्होंने कहा था कि लर्निंग एक कॉग्निटिव प्रोसेस है, यानी यहाँ पे माइंड्स आई में विजुअलाइज किया जाता है प्रॉब्लम को और फिर प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला जाता है। तो इससे हम सीखते हैं और इसी को हम lnsight learning बोलते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि lnsight learning जो है वो सिर्फ जानवरों में हो या फिर सिर्फ इंसानों में हो, दोनों में होती है। तो lnsight learning के बहुत सारे एग्जाम्पल आपको अपने आसपास भी देखने को मिल जाएंगे। जब भी कोई चीज़ डिस्कवर होती है या किसी चीज़ का इन्वेंशन होता है, कोई चीज़ इनोवेट होती है, तो वो lnsight learning का ही परिणाम होता है। पहले दिमाग में वो चीज़ डिज़ाइन होती है, उसके बाद वो बाहर आती है, ठीक है। तो lnsight learning को आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग भी कहते हैं, है ना। तो आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग ही lnsight learning है। तो lnsight learning हमारे अंदर भी होती है, सभी जीवों के अंदर होती है जिनके अंदर माइंड होता है, जो अपनी माइंड की कैपेबिलिटी को यूज़ कर सकते हैं, उन सब के अंदर lnsight learning होती है, ठीक है। तो ये होता है हमारा lnsight learning का कंसेप्ट। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ लेक्चर आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और एप्लीका World को सब्सक्राइब करें।